तो आज हम बनाने वाले हैं Bhindi Besan Fry मसाला, जो बनाना बहुत आसान है और टेस्ट लाजवाब होता है। बस कुछ ही मिनटों में ये बन के तैयार हो जाती है। तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। इसके लिए भिंडी को छोटे-छोटे टुकड़े में काट लेना है और तीन चम्मच बेसन, मैंने आधा किलो भिंडी लिया है, उसके लिए तीन चम्मच बेसन, हल्दी पाउडर, धनिया पाउडर, मिर्ची पाउडर, गरम मसाला पाउडर और सरसों तेल डाल के हम अच्छे से मिला के मैरिनेट करके इसको पंद्रह मिनट के लिए रख देंगे। आप लोगों को मेरी रेसिपी पसंद आती है तो प्लीज़ लाइक कमेंट सब्सक्राइब करें और नहीं आती तो भी डिसलाइक करें या मुझे बताएं तो मैं आगे से ध्यान रखूँगी। तो अब चलिए बनाना शुरू करते हैं। इसके लिए कढ़ाई में सरसों तेल लिया है, जीरा, हींग डाल के हम प्याज डाल देंगे और अच्छे से लाल होने तक हम प्याज को भून लेंगे। हरी मिर्ची डाल देंगे और लहसुन अदरक का पेस्ट डाल देंगे। घिस के डालें या आप पेस्ट भी डाल सकते हैं। और फिर दो से चार मिनट हम अच्छे से भून लेंगे। जब प्याज थोड़ा लाल हो जाए फिर इसमें मैरिनेट किया हुआ भिंडी डाल देंगे और लौ कम करके दो से तीन मिनट तक के लिए हमें इसे फ्राई करना है। याद रखिएगा, हमें गैस का लौ कम ही रखना है, नहीं तो बेसन जल जाएगी तो स्वाद खराब हो जाएगी। इसके लिए लौ कम करके ही हमें इसे धीरे से पकाना है। तो अब डालेंगे नमक और कश्मीरी लाल मिर्च थोड़ा डाल के हम इसे दो से तीन मिनट के लिए और पकाएंगे। आप लोग ये रेसिपी ज़रूर ट्राई करना, ये बहुत ही स्वादिष्ट बनती है। सादा भिंडी से ये कुछ अलग लगता है, बहुत ही अच्छी लगती है। तो अब हम इसे सर्व करेंगे। आप पराठा, पूरी, चावल किसी के भी साथ खा सकते हैं। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।